हेलो फ्रेंड्स, मैं तृप्ति, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे कोल्ड कॉफ़ी। तो आज मैं बिल्कुल कैफ़े स्टाइल झागदार कॉफ़ी घर पर बना के तैयार करूँगी। तो आइए फ्रेंड्स, इसको बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने कुछ ग्लास लिए हैं। इन ग्लासेस को पहले हम चॉकलेट सिरप से डेकोरेट कर लेंगे। तो मैं इसके ऊपर हर्सी का चॉकलेट सिरप डाल रही हूँ। आप चॉकलेट को मेल्ट करके भी डाल सकते हैं। चॉकलेट सिरप डालने से ये ग्लासेस देखने में सुंदर लगते हैं और जब हम इसमें कोल्ड कॉफ़ी को सर्व करेंगे तो वो बहुत ही देखने में अच्छी दिखेगी। तो मैंने एक ग्लास में डाल दिया है और अब मैं दूसरे ग्लास में भी चॉकलेट सिरप के डालूँगी। तो दूसरे ग्लास में मैं दूसरे तरीके से डाल रही हूँ। दूसरे ग्लास में बस ग्लास को हमें घुमाते जाना है और फिर हम चॉकलेट सिरप को डालते जाएँगे। तो इस ग्लास में भी मैंने चॉकलेट सिरप डाल दिया है और अब हम कोल्ड कॉफ़ी बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएँगे रेगुलर कोल्ड कॉफ़ी। तो इस कोल्ड कॉफ़ी को बनाने के लिए मैंने ये कप लिया है, आप कोई भी बर्तन ले लीजिए, उसमें डाल दीजिए दो चम्मच कॉफ़ी। तो मैंने ये इंस्टेंट कॉफ़ी ली है, तो मैंने इसमें दो छोटे चम्मच कॉफ़ी डाली है। साथ में इसमें दो बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार कम भी कर सकते हैं। और अब हम इसके अंदर डालेंगे गर्म पानी। तो मैं इसमें दो बड़े चम्मच गर्म पानी डाल रही हूँ। गर्म पानी डालने से कॉफ़ी और चीनी अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाएँगे, क्योंकि जब हम डायरेक्ट चीनी या कॉफ़ी डालते हैं तो उसके दाने कई बार दूध में रह जाते हैं। तो इसलिए इस तरीके से अगर हम मिक्सचर बना लेंगे तो कॉफ़ी बनाने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। तो हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि चीनी पूरी तरीके से इसके अंदर घुल ना जाए। तो अब चीनी इसके अंदर पूरी तरीके से घुल चुकी है। तो अब हम इसे ठंडा कर लेंगे, क्योंकि हमने इसमें गर्म पानी डाला था इसलिए ठंडा करना ज़रूरी है। तो मैंने ये ब्लेंडिंग जार लिया है और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक कप दूध। दूध मैं इसमें फुल फैट दूध डाल रही हूँ और साथ में जो दूध होना चाहिए वो बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, यानी कि हमें इसके लिए चिल्ड मिल्क का इस्तेमाल करना है। जब भी आपको कोल्ड कॉफ़ी बनानी हो तो फ्रीज़र में आप एक से दो घंटे के लिए दूध को रख दीजिए। कैफ़े स्टाइल कॉफ़ी बनाने का यही सीक्रेट है कि जो दूध है हमारा वो बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। और अब हम डालेंगे इसके अंदर मिल्क पाउडर। तो मैं इसमें एक बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। मिल्क पाउडर डालने से जो हमारी कॉफ़ी है वो काफ़ी क्रीमी बनेगी। साथ में इसमें डाल देंगे कॉफ़ी वाला मिक्सचर जो हमने पहले से बना के रखा था। और अब हम इसके अंदर डालेंगे आइस क्यूब्स। तो मैं इसके अंदर चार आइस क्यूब्स डाल रही हूँ। आइस क्यूब्स बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना कॉफ़ी बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी। तो अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। तो हमें हाई स्पीड पर इसे एक मिनट के लिए ब्लेंड करना है।
तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कितनी झागदार कॉफ़ी बनी है और अब हम ग्लास में इसे डालेंगे। कोल्ड कॉफ़ी डालने के बाद नीचे जो झाग बच जाता है, वो हम इसके ऊपर इस तरीके से स्पून से डाल देंगे। और अब मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर melted vanilla ice cream. Vanilla ice cream थोड़ी सी मेल्ट हो गई थी तो मैं इस तरीके से स्पून से डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसके ऊपर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। साथ में मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चॉकलेट सिरप। और अब मैं लास्ट में इसके ऊपर डाल दूँगी चॉकलेट शेविंग्स। इसकी जगह आप कोको पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर चॉकलेट पाउडर भी डाल सकते हैं। तो हमारी cafe style regular cold coffee बनकर तैयार है और अब हम बनाएँगे आइसक्रीम कोल्ड कॉफ़ी। इसके लिए मैंने कप लिया है और इसमें मैं दो छोटे चम्मच इंस्टेंट कॉफ़ी डाल रही हूँ और साथ में डाल देंगे दो चम्मच चीनी और फिर डाल देंगे इसके अंदर गर्म पानी। तो दो चम्मच हमने कॉफ़ी लिए, दो चम्मच चीनी और दो चम्मच ही हमने इसमें गर्म पानी लिया है। और फिर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब तक मिक्स करना है जब तक कि चीनी पूरी तरीके से घुल ना जाए। और अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। तो अब मैंने लिया है ब्लेंडिंग जार। इसके अंदर आइसक्रीम कोल्ड कॉफ़ी बना रहे हैं, इसलिए मैंने इसके लिए वनीला आइसक्रीम ली है। तो हम इसके अंदर दो स्कूप वनीला आइसक्रीम डाल देंगे। और वनीला आइसक्रीम डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे आइस क्यूब्स। तो मैं इसके अंदर चार आइस क्यूब्स डाल रही हूँ और अब हम इसके अंदर दूध डालेंगे। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि दूध बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, तो मैं इसमें एक कप फुल फैट दूध डाल रही हूँ। और दूध डालने के बाद अब हम इसके अंदर डाल देंगे कॉफ़ी वाला मिक्सचर जो हमने पहले से बना के रखा था। और अब हम इसे ब्लेंड करेंगे। तो हमें इसे हाई स्पीड पर ब्लेंड करना है एक मिनट के लिए। तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। हमारी जो ये वाली कॉफ़ी है बहुत ज़्यादा क्रीमी बनी है क्योंकि हमने इसमें आइसक्रीम डाली है। और अब हम इसे ग्लास में डालकर सर्व करेंगे। कॉफ़ी डालने के बाद इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ी सी वैनिला आइसक्रीम। तो मैं चम्मच से डाल रही हूँ, तो इस तरीके से हम डाल देंगे। अगर आपको आइसक्रीम ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा मात्रा में भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। साथ में मैं ऊपर से डाल दूँगी कुछ चॉकलेट शेविंग्स। तो हमारी आइसक्रीम कोल्ड कॉफ़ी बनकर तैयार है। और अब हम बनाएँगे ओरियो कोल्ड कॉफ़ी, जो कि बच्चों को सभी को बहुत पसंद होती है। इसके लिए भी हम एक कप या बोल ले लेंगे, उसमें डाल देंगे दो छोटे चम्मच इंस्टेंट कॉफ़ी, साथ में दो बड़े चम्मच चीनी डालेंगे और दो बड़े चम्मच इसके अंदर गर्म पानी डाल देंगे। गर्म पानी डालने के बाद चीनी और कॉफ़ी को इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तब तक मिक्स करना है जब तक कि चीनी पूरी तरीके से इसके अंदर घुल ना जाए। और अब मैंने ये ब्लेंडिंग जार लिया है, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कप चिल्ड मिल्क। हमें फुल फैट मिल्क लेना है और बिल्कुल ठंडा दूध लेना है। साथ में इसमें एक बड़े चम्मच मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। मिल्क पाउडर ना हो तो भी आप ओरियो कॉफ़ी बना सकते हैं। और साथ में जो कॉफ़ी वाला मिक्सचर है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। और अब मैं इसके अंदर ओरियो बिस्किट्स डाल रही हूँ। तो मैं इसमें चार ओरियो बिस्किट्स डाल रही हूँ। एक कप दूध में चार ओरियो बिस्किट्स काफ़ी होते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक स्कूप वनीला आइसक्रीम। आप इसकी जगह चॉकलेट आइसक्रीम भी डाल सकते हैं। आइसक्रीम डालने से जो हमारी कोल्ड कॉफ़ी है वो बहुत ज़्यादा क्रीमी बनेगी, पर आपके पास नहीं हो तो भी आप ओरियो कोल्ड कॉफ़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। लेकिन आपको ओरियो बिस्किट्स चाहिए और मिल्क जो है हमारा बहुत ठंडा होना चाहिए। तो मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के बाद अब हम इसे ग्लास में सर्व करेंगे। और ऊपर से झाग डाल देंगे जो कि जार के नीचे रह जाता है, तो इस तरीके से ऊपर से डाल देंगे। और अब मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर आइसक्रीम। तो मैं वनीला आइसक्रीम डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसके ऊपर चॉकलेट आइसक्रीम भी डाल सकते हैं, या फिर आप चॉकलेट के शेविंग्स डाल सकते हैं, या फिर ओरियो को क्रश करके डाल दीजिए। तो अब मैं लास्ट में इसके ऊपर डाल दूँगी चॉकलेट सिरप और साथ में लगा देंगे एक ओरियो बिस्किट। तो फ्रेंड्स, हमारी तीनों तरीके की कॉफ़ी बनकर तैयार है। तीनों ही पीने में बहुत अच्छी लगती है। एक बार इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।